हेलो एवरीवन, आज है 30 अगस्त और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के बारे में। देखिए तेज़ी है और पिछले कुछ दिनों से लगातार तेज़ी है, क्योंकि ये जो शेयर है ना, ये जो कंपनी है, वो पिछले कुछ दिनों से लगातार खबरों का हिस्सा रही है। हर बार कोई बड़ा ऑर्डर इसको मिलता है और शेयर में एक तेज़ी देखने को मिल जा रही है। और देखा जाए तो एक बड़े ब्रेकआउट की तरफ भी ये बढ़ता हुआ नजर आया है, इवन हो ही चुका है ब्रेकआउट और अभी और ऊपर की तरफ जाता ये नजर आ रहा है। बातचीत करेंगे इस कंपनी के बारे में, सरकारी कंपनी है और देखो मैन्युफैक्चर सेक्टर की काफ़ी दमदार कंपनी है, काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन भी है इस कंपनी से। तो बात करेंगे कि भैया लॉन्ग टर्म का यहाँ पर क्या आउटलुक हो सकता है और शॉर्ट टर्म का भी यहाँ पर क्या आउटलुक हो सकता है। देखिए वीडियो को शुरू करो उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो एक सौ अट्ठारह रुपये का शेयर है भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड BHEL. आज तकरीबन तीन परसेंट की तेज़ी, पिछले एक महीने में देखोगे तो शानदार तेज़ी है, साढ़े तीन परसेंट तक भागा है। देखिए सौ रुपये से भी नीचे था ये, तेज़ी आई एक सौ ग्यारह पे गया, वापस गिरकर एक सौ पाँच पे आ गया, वापस तेज़ी पकड़ ली और लगातार पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से कह लो, तीन दिन से कह लो, लगातार तेज़ी यहाँ पर देखने को मिली है और अच्छी खासी रफ्तार इसने दिखाई है। पिछले एक साल की बात करी जाए तो भैया पैसा डबल कर दिया है और अब तक के मतलब एक साल के सबसे हाईएस्ट प्राइस पे बैठ चुका है। इससे पहले भी बड़ी रफ्तार थी, करेक्शन आए, दोबारा तेज़ी देखने को मिली और इस बार की जो तेज़ी है वो कई सारे बड़े ऑर्डर मिलने की वजह से ये तेज़ी है। और आज की जो रफ्तार है उसकी सबसे बड़ी वजह है कि BHEL को एनटीपीसी की तरफ से एक बड़ा ऑर्डर मिला है to set up thermal power project in Chhattisgarh. और प्रोजेक्ट की जो कॉस्ट है पंद्रह हज़ार पाँच सौ तीस करोड़ के आसपास की है। तो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट ये कह सकते हो कि भैया BHEL को मिला है एनटीपीसी की तरफ से। और जहां तक बात करी जाए तो BHEL ने आज बताया है ये अपने रेगुलेटरी फाइलिंग में कि उनको ऑर्डर मिला है from state owned power producer NTPC for setting up दो पावर, दो यहाँ पर 800 मेगावाट के super critical thermal power project इनको सेटअप करने हैं। और यहाँ पर और फर्दर डिटेल उन्होंने देकर कहा है कि NTPC order in the state run engineering firm said that the order is related to, मतलब क्या ऑर्डर है, तो वो design, engineering, manufacturing, supply, construction, मतलब सब कुछ यहाँ पर आ जाता है यहाँ पर। तो उसके रिगार्डिंग ये सब कुछ इनको यहाँ पर हैंडल करना है। और एग्जीक्यूशन कब तक करना है, तो जो यूनिट वन का कॉन्ट्रैक्ट है वो उनको तकरीबन अड़तालीस महीने के अंदर एग्जीक्यूट करना है और जो दूसरा यूनिट टू का जो एग्जीक्यूशन है वो बावन महीने के आसपास का है। तो देखा जाए जो टाइम है इनके पास। और जहाँ तक कॉस्ट की बात करें तो पंद्रह हज़ार पाँच सौ तीस करोड़ के आसपास की कॉस्ट है इस प्रोजेक्ट की, जो कि बड़ी बात है, काफ़ी अच्छा यहाँ पे कह सकते हैं। इससे पहले भी अभी कुछ दिन पहले ही BHEL को एक और ऑर्डर मिला था तकरीबन 4000 करोड़ रुपयों का, जो अदानी पावर की एक सब्सिडरी कंपनी है एनएचपीसी, उनकी तरफ से इनको ये ऑर्डर मिला था, जो कि बड़ी बात है। ठीक है, order from NHPC and 400 crore from Adani power subsidiary. तो एनएचपीसी से भी, सॉरी, एनएचपीसी से इनको 2240 करोड़ के आसपास का ऑर्डर मिला था। और जो अदानी पावर की सब्सिडरी कंपनी, जो कि कोई और है, ये नहीं है, ये तो सरकारी कंपनी है ये, और वहाँ से तकरीबन 4000 करोड़ का इनको ऑर्डर मिला। जो अदानी की सब्सिडरी कंपनी है वो है महान, उनकी तरफ से इनको ये ऑर्डर मिला था, जो कि बड़ी बात है। तो बड़े प्रोडक्ट मतलब ऑर्डर जो है वो इनको मिल रहे हैं और चर्चा में भी है, न्यूज़ में भी है, ट्रेंड में भी है, तेज़ी भी देखने को मिल रही है यहाँ पर। और सबसे बड़ा ऑर्डर जो कुछ महीनों पहले मिला था वंदे भारत ट्रेन का, वो भी है यहाँ पर। तो देखा जाए तो भैया ट्रेंड में है कंपनी और वॉल्यूम भी देखते ही बनते हैं। 8 करोड़ से भी ज़्यादा की क्वांटिटी में आज शेयर यहाँ पर ट्रेड हुए हैं, बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड होते नज़र आ रहे हैं। इतना ही नहीं, अगर बात करी जाए BHEL की तो according to money control user 77% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, 14% लोग कह रहे हैं भैया बेचो निकल लो यहाँ से, 9% लोग होल्ड करने की भी बात कर रहे हैं। इतना ही नहीं, कंपनी के अगर हम पहले रेवेन्यू देखें तो डिक्लाइन मोड में थे, अब इंक्रीज मोड में आए हैं। प्रॉफिट वाइज देखोगे तो हालांकि पहले दो मतलब 2020 और 21 काफ़ी ख़राब रहे, बड़े बड़े लॉसेस देखने को मिले हमें, और जिसके चलते शेयर पे प्रेशर भी था, शेयर लगातार डिक्लाइन मोड दिखाता हुआ नज़र आया। अगर आप यहाँ पे नज़र करोगे तो ये वो टाइम था जब कोविड के टाइम में तेज़ी भी आई थी, और तेज़ी की वजह थी कि जब भारत ने चाइना को भैया बाइकआउट करा था, तो कहीं ना कहीं जो वेदांता के चेयरमैन हैं अनिल अग्रवाल, उनका स्टेटमेंट था कि भैया BHEL जो है वो चाइना के ऊपर डिपेंडेंसी कम करनी है तो इंडियन कंपनी को बढ़ावा देना पड़ेगा, और BHEL कहीं ना कहीं उसमें एक अच्छा परफॉर्म कर सकता है। तो उनके स्टेटमेंट से बड़ी रफ्तार आई, लेकिन बाद में जब क्वार्टर ऑन क्वार्टर जब नंबर्स आना शुरू हुए BHEL के, जो कि काफ़ी लॉसेस रिपोर्ट कर रहे थे, तो गिरावट आई, फिर तेज़ी दिखाई, फिर वापस गिरावट आ गई, और उसके बाद बेहतर तेज़ी की तरफ बढ़ता नजर आया है ये, और काफ़ी अच्छा रफ्तार है। 5 साल के सबसे हाईएस्ट प्राइस पे अभी भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड का शेयर जो है वो बैठ चुका है, वो बैठ चुका है यहाँ पर। और BHEL को लेकर बात करी जाए तो 124 का पी रेशो है। देखो पहली चीज़ है कहीं से भी ये सस्ते वैल्यूएशन के ऊपर नहीं है। अभी जो तेज़ी है वो सिंपल से सेंटिमेंट है भैया, बाजार का सेंटिमेंट है, बड़े ऑर्डर्स मिल रहे हैं, शेयर लगातार भागता नजर आ रहा है, लेकिन वैल्यूएशन के हिसाब से देखो तो भैया ये उस कैटेगरी में है जिस कैटेगरी में अदानी के शेयर्स हैं, वैल्यूएशन के हिसाब से महंगी कैटेगरी में। और सेक्टर पी 43 का, और यही वजह कि 24% एनालिस्ट कहते हैं खरीदारी करो। होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें, शेयर होल्डिंग की बात करें तो प्रमोटर के पास 63.17% की होल्डिंग है। प्रमोटर कौन है? गवर्नमेंट है, सरकारी कंपनी है। बड़े बड़े फंड हाउस बड़ी क्वांटिटी लेकर बैठे हैं, जिनमें से म्यूचुअल फंड के पास 4.64% की होल्डिंग है, डोमेस्टिक के पास 11.72% है और एफआईएस के पास 7.76% की होल्डिंग देखने को मिल रही है। रिटेल और अदर की मिलाकर बनती है 12.71%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर 9.96% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं।
और देखा जाए तो देखो BHEL कंपनी पहली चीज़ ख़राब नहीं है, लेकिन जैसे कहा कि भैया वैल्यूएशन महंगे ज़रूर है यहाँ पर और हर एक बड़ी तेज़ी के बाद करेक्शन बने हैं। तो अभी तो मैं कहूँगा कि एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के आप इसको कैरी कर सकते हैं, लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मुझे लगता है कि कंपनी है अच्छी और अभी खबरों में भी है। लॉन्ग टर्म का आउटलुक मुझे ख़राब नहीं लगता है और कह सकते हैं कि पाँच साल के सबसे हाईएस्ट प्राइस पे है। इवन जो मैक्सिमम इसका जो लेवल था ना, ये 2015 में था, एक सौ नब्बे रुपये के आसपास था। उससे पहले अगर आप देखोगे तो ये वो कंपनी है जो तकरीबन तकरीबन तीन सौ पचास रुपये के आसपास भी ट्रेड कर चुकी है। बड़ी रफ्तार थी यहाँ पर, लेकिन हर बार करेक्शन देखने को मिले। इस बार दोबारा से कह सकते हैं कि BHEL में वो तेज़ी लौटी ज़रूर है, BHEL के वो नंबर्स अच्छे आ ज़रूर है, लेकिन हाँ अगले कुछ क्वार्टर के नंबर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे कि क्योंकि भैया हमने बहुत ज़्यादा प्रीमियम वैल्यूएशन जो है वो BHEL को दे दिया है। अब अगले कुछ क्वार्टर के नंबर बहुत कुछ डिसाइड करेंगे कि BHEL किस तरीके से जा रहा है। तो अभी शॉर्ट टर्म की जहां तक मैं बात करूं, मैं कहूंगा कि एक सौ दस रुपये का स्टॉप लॉस लगाकर आप इसको ट्रेल कर सकते हैं। लेकिन अगेन मैं कहूँगा जहां तक बात है रिस्क यहां से बहुत ज़्यादा है, तो वही लोग बने जिनके पास ऑलरेडी ये है, वही दस एक सौ दस का स्टॉप लॉस लगा के इसको कैरी करे। जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, मुझे लगता है कि मैं अभी इसको अवॉइड करूँगा। रीज़न सिंपल है कि वैल्यूएशन थोड़ा सा इसका महंगा हो चुका है और कहीं ना कहीं थोड़े बहुत करेक्शन देखने को मिलेंगे। अगर करेक्शन आते हैं दोबारा से BHEL अगर आपको नब्बे से सौ की रेंज में नज़र आता है, तब जाके मुझे लगता है कि शायद वहाँ पर अच्छे मौके बन सकते हैं। तो उस लेवल पर आपकी नज़र होनी चाहिए, ना कि इस लेवल पर। ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, बाकी मर्ज़ी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिख के बता सकते हैं। इसके अलावा BHEL को जो इतने सारे सरकारी ऑर्डर्स मिल रहे हैं, चाहे वो वंदे भारत ट्रेन के हो, चाहे वो एन टी पी सी से हाल फिलहाल मिला हो, या फिर चाहे इससे पहले एन एच पी सी से मिला हो, कई सारे ऑर्डर इनको मिल रहे हैं। BHEL जो है वो ट्रांसमिशन में भी है, वो पावर में भी है, वो डिफेंस में भी है, वो रेलवे में भी, भी है, हर जगह पर अपने पग पसार रहा है। तो कंपनी ख़राब नहीं है, अच्छी कंपनी है। लॉन्ग टर्म के लिहाज से भी मैं मैं कहूँगा कि आप इसको अपने पोर्टफोलियो में रख सकते हैं, कोई इतनी बड़ी दिक्कत की बात मुझे लगती नहीं है। और मैं लॉन्ग टर्म की ही यहाँ पर बात करूँगा, शॉर्ट टर्म की नहीं। तो वीडियो को एंड करता हूँ। Thank you.